हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, ये पशुपालन से संबंधित हमारा दूसरा सेशन है। इससे पहले हमने एक वीडियो डाल दी है, उसमें हमने आपके 50 प्रश्न है वो कंप्लीट कर दिए हैं। अगर किसी भाई ने वो नहीं देखी है क्लास तो ज़रूर चेकआउट करें। और इस सेशन को हम आगे बढ़ाएंगे। इस वीडियो में हम इक्यावन से सौ तक सारे प्रश्न हम कंप्लीट करेंगे और इसकी आपको अलग से चैनल पर प्ले लिस्ट मिल जाएगी। एक वीडियो जो हमने डाली है वो भी, और आने वाले समय में जितनी भी वीडियो आएंगी वो आपको अलग से प्ले लिस्ट में मिलेंगी एनिमल के नाम से। क्योंकि आप बार बार मैसेज करते हैं सर आपकी क्लास नहीं मिल रही है, तो सारा डाटा आपको इकट्ठा मिल जाएगा आपके अपने चैनल पर। दूसरा, ये एनिमल के साथ साथ एनिमल के कम से कम पाँच सौ अच्छे प्रश्न हम कंप्लीट करेंगे अच्छे लेवल के, और दूसरा जो एग्रीकल्चर के वो भी हम पाँच सौ प्रश्न कंप्लीट करेंगे। तो फिर मैं कह सकता हूं कि आपका कोई भी प्रश्न गलत नहीं होगा, कोई भी प्रश्न आपका बाहर नहीं जाएगा। तो भाई इस सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, गाय के आयन को धोने के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो इसका जो सही आंसर रहेगा पोटेशियम परमैंगनेट का प्रयोग करते हैं। पशुपालन में पशुओं की बांधने की अच्छी विधि कौन सी है? तो राइट आंसर रहेगा पूंछ से पूंछ वाली विधि है भाई। ध्यान रखना, एक दो बार इस वीडियो को देखेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा। पशुपालन को धोने के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा फिनाइल का प्रयोग करते हैं, जहां पर आपके बहुत सारे पशु बंधे होते हैं उसकी हम बात कर रहे हैं। और आप बार बार मैसेज करते हैं सर इसकी पीडीएफ हमें चाहिए, तो भाई पीडीएफ हम बना रहे हैं और उसका शुल्क रहेगा, चार्ज रहेगा। अभी हमने वो कंप्लीट नहीं किया है, यानी कि दो दिन का समय लगेगा कम से कम, वो तैयार हो जाएगी एनिमल वाली। उसके बाद फिर आपके एग्रीकल्चर भी तैयार करेंगे। जिस भाई को लेनी है पीडीएफ तो वो हमें इस नंबर पर मैसेज कर सकता है नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस पर। और इसका भाई चार्ज होगा, जिस भाई को लेनी है तो वो मिल जाएगी, आपके समय की भी बचत हो जाएगी। और जिस भाई को लगता है हमको वीडियो क्लास से हमको तैयारी करनी है तो भाई वो हमारी वीडियो क्लास से भी तैयारी कर सकते हैं। दूध निकालने में कौन सा हार्मोन कार्य करता है? ऑक्सीटोसिन करता है भाई। कौन सा करता है? ऑक्सीटोसिन करता है। दूध किस प्रकार का आहार है? तो ये पूर्ण आहार है भाई। कैसा है? पूर्ण आहार है। पशु का तापक्रम किससे मापा जाता है? वेटनरी थर्मामीटर से मापते हैं भाई। किससे मापते हैं? वेटनरी थर्मामीटर से मापते हैं भाई। किस भैंस का रंग चांदी और तांबे जैसा होता है? हमने ऐसे ही प्रश्न देखे थे भाई एग्जाम में। किस भैंस का रंग चांदी और तांबे जैसा होता है? तो भदावरी भैंस का होता है भाई। किसका होता है? भदावरी भैंस का होता है। मांस के लिए पाले जाने वाले उपयुक्त बकरी की नस्ल कौन सी है? तो ये ब्लैक गंग बंगाल है भाई, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, बिल्कुल एग्जाम में बन सकता है। किस बकरी में डाढ़ी पाई जाती है? बहुत ही अच्छा प्रश्न मैं कह सकता हूँ। तो बीटल है भाई। कौन सी है? बीटल बकरी की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें डाढ़ी पाई जाती है।
नेक्स्ट देखते हैं, भेड़ में पूंछ काटने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो डॉकिंग कहते हैं भाई, ठीक है ना। भेड़ में पूंछ काटने की क्रिया को क्या कहते हैं? डॉकिंग कहते हैं भाई। भेड़ में ऊन काटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ये सीरिंग है भाई, इसे क्या कहते हैं? सीरिंग कहते हैं। सारे के सारे प्रश्न अच्छे हैं, बहुत ही जल्दी कंप्लीट करूंगा। पशु का तापक्रम शरीर के किस भाग से मापा जाता है? तो गुदा से मापते हैं भाई, ठीक है ना। किससे? गुदा से मापते हैं, तो बिल्कुल राइट आंसर यही रहेगा। गाय भैंस में नाड़ी दर किस नाड़ी से ज्ञात करते हैं? तो भाई गाय भैंस में नाड़ी दर किस नाड़ी से ज्ञात करते हैं? तो ऑक्सीजियल धमनी से करते हैं भाई। किससे? ऑक्सीजियल धमनी से करते हैं। पशुओं की नस्ल को किस विधि द्वारा सुधारा जा सकता है? कृत्रिम गर्भाधान के द्वारा भाई, ठीक है। तो नस्ल सुधार के लिए इसका प्रयोग करते हैं। लोही किसकी नस्ल है? तो भाई ये लोही किसकी नस्ल है? एक भेड़ की नस्ल है भाई। सीधा ऐसे ही प्रश्न पूछ लेगा भाई, लोही किसकी नस्ल है? चार ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, भेड़, बकरी, भैंस, सुअर, कुछ भी पूछ सकता है। तो राइट आंसर रहेगा भाई किसकी है भाई? भेड़ की है। अंडे में सबसे अधिक क्या होता है? प्रोटीन होता है। इसके बारे में तो आप जानते हैं भाई क्या होता है, प्रोटीन होता है। सबसे अधिक अंडे देने वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? तो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा व्हाइट लेग हॉर्न है भाई, सबसे अधिक ये अंडे देती है भाई, ठीक है। आप इस वीडियो को एक दो बार देखें तो अच्छे से आपको समझ में आएगा और आप आराम से सारे के सारे प्रश्न कंप्लीट कर सकते हैं। मुर्गियों की सबसे घातक बीमारी कौन सी है? तो रानी खेत है भाई। कैसी बीमारी है? रानी खेत है, सबसे घातक बीमारी इसे कहते हैं भाई मुर्गियों में जो होती है। कुडक मुर्गी किसे कहते हैं? अंडा न देने वाली मुर्गी को क्या कहते हैं भाई? कुडक मुर्गी कहते हैं। जो अंडा नहीं देती उसे क्या कहते हैं? कुडक मुर्गी कहते हैं। मुर्गों के अंडकोशों को निकाल देना क्या कहलाता है? तो ये खस्सीकरण होता है भाई। क्या होता है? खस्सीकरण कहते हैं इसे। इंट्रावेनिस इंजेक्शन कहाँ लगाया जाता है? तो ये नस में लगाया जाता है भाई, ठीक है ना। कहाँ लगाया जाता है? नस में लगाया जाता है। और दोस्तों अगर आप हरियाणा जी के हमारी ज्वाइन करना चाहते हैं, एक हज़ार की सीरीज है तो उनचास रुपये आपको पे करना है और बहुत ही अच्छा डाटा है। एग्जाम में प्रश्न मैच हुए हैं, आगे भी मैच होंगे। तो नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, यहाँ से आप एक हज़ार प्रश्न हमारे ले सकते हैं। और सबसे बड़ी जो बात है, हरियाणा के एग्जाम में करंट अफेयर पूछी गई है पुरानी वाली दो हज़ार बीस की इक्कीस की, वो भी सारी सारी आपको फ्री मिलेगी भाई इनके साथ में, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं भाई, गोवंश में खुरपका मुंहपका बीमारी होने का कारण क्या है? तो भाई ये आपका विषाणु है भाई। क्या है आपका? विषाणु है। थनैला रोग का कारण क्या है? तो ये एक परजीवी है भाई। क्या है थनैला रोग? क्या है भाई? एक परजीवी है। इंपॉर्टेंट है भाई सारे के सारे। मादा के बच्चे देने के तुरंत बाद ही मादा के सत्तर से नवजात बच्चे के लिए निकलने वाला क्षरण क्या कहलाता है? तो ये आपका क्या कहलाता है भाई? ये आपका खीस कहलाता है भाई, ठीक है ना। मादा के बच्चे जन्म के तुरंत बाद ही मादा के सत्तर से जो नवजात बच्चे के लिए निकलने वाला क्षरण होता है उसे क्या कहते हैं? उसे खीस कहते हैं भाई, ठीक है। इससे पहली वाली वाली जो वीडियोस में मैंने आपको बताया भाई कितनी पिलाते हैं, ठीक है, वो देख लेना भाई, कितने दिन बाद क्या करना होता है सारा समझाया हुआ उसमें। मुर्गी में अंडा बनने में कितना समय लगता है? तो बिल्कुल चौबीस घंटे लगते हैं भाई। कितने लगते हैं? चौबीस घंटे लगते हैं। दूध जो आपका दुग्ध शर्करा को क्या कहते हैं? तो लैक्टोज कहते हैं भाई। क्या कहते हैं? लैक्टोज कहते हैं।
मुर्गों के मांस की क्या कहते हैं? जो मुर्गों के मांस उसे क्या कहते हैं? उसे चिकन कहते हैं भाई। क्या कहते हैं? चिकन कहते हैं। सुअर के मांस को क्या कहते हैं? पॉर्क कहते हैं। ध्यान रखना भाई। दुग्ध शर्करा को क्या कहते हैं? लैक्टोज कहते हैं। मुर्गों के मांस को चिकन कहते हैं और सुअर के मांस को पॉर्क कहते हैं। ये सुअर वाला बनेगा भाई एग्जाम में, ध्यान रखना, उसे क्या कहते हैं? पॉर्क कहते हैं। खीस में विटामिन ए किस रूप में होता है? तो कैरोटीन के रूप में होता है भाई। जो खीस होता है ना, जो नवजात जो मतलब कि जो पशु होता है, मतलब कि जो बच्चे को जन्म देता है, उसका जो दूध होता है उसे खीस के नाम से जानते हैं। जो उसके जो मतलब कि जो बच्चा होता है उसे पिलाते हैं। तो इसके बारे में मैंने आपको बताया। उसमें सबसे अधिक क्या होता है? तो कैरोटीन होती है भाई, ध्यान रखना, कैरोटीन होती है। और खच्चर किसका क्रॉस है? तो भाई जो खच्चर है ये गधा और घोड़ी का क्रॉस है भाई, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई। भारत में डेयरी पशुओं की संख्या विश्व के पशु का कितना भाग है? तो वन बाई फाइव भाग है भाई, ध्यान रखना, एक बट्टे पाँच भाग है भाई, ठीक है ना। डेयरी का वर्ल्ड की अगर हम बात करें उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं। बछड़े की नाल काटने के बाद क्या लगाते हैं भाई? जो बछड़े की नाल काटने के बाद क्या लगाते हैं? टिक्चर आयोडीन लगाते हैं भाई। इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, सारे के सारे हम मेहनत कर रहे हैं भाई आपके लिए, आपका भी फर्ज बनता है कि आप इस वीडियो को शेयर करें और जो नए साथी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नेशनल डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो भाई ये आपका करनाल में है। कब इसकी स्थापना हुई है भाई? 1955 में हुई है। और 1955 से पहले ये कहाँ पर था भाई? बेंगलोर में था। कब की बात है? 1923 की बात है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो इज्जत नगर में है। इज्जत नगर आपका कहाँ पर है? बरेली में है। गाय के दूध की लैक्टोमीटर रीडिंग कितनी होती है भाई? तो यहाँ से रीडिंग भी आपसे पूछ सकता है, 28 से 30 होती है भाई लैक्टोमीटर रीडिंग, ठीक है ना। कितनी होती है? 28 से 30 होती है। गाय को प्रति 3 लीटर दूध पर कितने किलो दाना देना चाहिए? ये प्रश्न बना था भैया एग्जाम में, बिल्कुल ऐसा ही प्रश्न था लगभग। गाय को प्रति 3 लीटर दूध देने पर कितने किलो दाना देना चाहिए? तो 1 किलोग्राम भाई, कितना देना चाहिए? 1 किलोग्राम देना चाहिए। आगे देखते हैं, गाय के प्रति 1 लीटर दूध पर कितने किलो दाना देना चाहिए? बिल्कुल अभी हमने आपको बता दिया। आगे देखते हैं, मेले प्रदर्शनी से खरीदे गए पशुओं को पहले 15 दिन अलग रखकर देखरेख करना क्या कहलाता है? संगरोध कहलाता है भाई। अगर आप कहीं भी मेले से कोई पशु खरीद कर लाए हैं तो उन्हें 15 दिन तक जो अलग रखते हैं उसे क्या कहते हैं? संगरोध कहते हैं। दूध धोते समय पशु के डर जाने पर किस हार्मोन के कारण पशु दूध चढ़ा देते हैं? तो भाई ये आपका एपिनेफ्रिन है भाई, ठीक है ना, एपिनेफ्रिन है भाई, ठीक है, ध्यान रखना। तो ऐसे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। कष्टप्रद प्रसव की क्या कहते हैं भाई? इसे डिस्टोकिया कहते हैं। क्या कहते हैं? डिस्टोकिया कहते हैं। जीवधारियों की वह कला क्या कहलाती है जिसके द्वारा वे अपने जैसे ही जीवधारी उत्पन्न करते हैं? तो जनन कहलाती है भाई। क्या कहलाती है? जनन कहलाती है।
नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, मोटे चारे में रेशे की मात्रा कितनी होती है? तो 18 से 22 प्रतिशत होती है भाई। कितनी होती है? 18 से 22 प्रतिशत होती है। सुअर की युवा मादा क्या कहते हैं? तो गिल्ट कहते हैं भाई। जो सुअर की युवा मादा उसे क्या कहते हैं? उसे गिल्ट कहते हैं। अंडों से चूजे निकालने वाले स्थान को क्या कहते हैं? तो उसे हैचरी कहते हैं भाई। क्या कहते हैं? हैचरी कहते हैं। जो अंडों से जो चूजे निकाले जाते हैं उसे क्या कहते हैं? हैचरी कहते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने इक्यावन से लेकर तिरानवे तक सारे प्रश्न कंप्लीट करे हैं। लगभग मैं कह सकता हूँ तैंतालीस प्रश्न हमने बहुत ही जल्दी कंप्लीट कर दिए इस वीडियो में। और भाई आगे भी हम आपके लिए प्रयास करेंगे। दूसरा, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल पर बहुत सारा डाटा है, आप हमारी वीडियो देखते रहें और आगे बढ़ते रहें। जल्दी आपको अपने चैनल पर एग्रीकल्चर की वीडियो मिलेगी और साथ के साथ हरियन जी की क्लास चलती रहेंगी, एनिमल की क्लास भी आपकी चलती रहेंगी। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे शेयर करें और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।